हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा उत्तराखंड के लिए निकली Civil Judge की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, इन वैकेंसीज में कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। और लॉ ग्रेजुएट्स के लिए उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा जो Civil Judge की वैकेंसीज निकली हुई हैं उसके बारे में डिटेल से जान लेते हैं। तो सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन कहाँ से प्राप्त करेंगे, तो आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में जाना होगा, W W W dot P S C dot U K dot G O V dot in, जो कि ऑफिशियल वेबसाइट आपकी स्क्रीन पर खुली हुई है। इस पर जाने के बाद इसके कैरियर सेक्शन में जाना होगा। इस कैरियर सेक्शन में देखेंगे जब एडवर्टीजमेंट सीरियल नंबर थ्री पे आएंगे तो Uttarakhand judicial service civil जज एग्जामिनेशन 2023 का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और यहीं से आपको जो है ऑनलाइन अप्लाई करने का भी लिंक प्राप्त होगा। इसलिए इस पेज का जो लिंक है वो हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा देंगे, तो डायरेक्टली जा कर के यहाँ फॉर्म भी अप्लाई कर पाएंगे और नोटिफिकेशन को भी यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए इस वैकेंसी के बारे में और डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो दोस्तों, इसका नोटिफिकेशन नंबर है ten oblique D R oblique E two civil जज oblique two thousand twenty two twenty three. और दोस्तों, यहाँ पर जो है लॉ ग्रेजुएट्स के लिए वैकेंसीज निकली हुई हैं और पोस्ट का नाम है Civil Judge। और नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो यहाँ टोटल सिक्सटीन पोस्ट हैं। और दोस्तों, इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो देखिए इसमें ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना होगा यहाँ पर आपको, और ऑनलाइन फॉर्म के साथ साथ आपको जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो भी ऑनलाइन ही पे करनी होगी। और ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च two thousand twenty three है, रात बारह बजे तक आप ये फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों, और जो दूसरी डिटेल्स है उनकी बात करें अगर तो क्वालिफिकेशन जान लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए बीसीआई अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी से, चाहे वो थ्री ईयर की लॉ डिग्री हो या फिर फाइव ईयर की लॉ डिग्री हो। इसके साथ साथ आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज भी होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कंप्यूटर का भी एक एग्ज़ाम होगा आपका। और दोस्तों, इसके साथ साथ हिंदी लैंग्वेज का भी ज्ञान आपको होना चाहिए, मीन्स उत्तराखंड के लिए हिंदी भाषा का ज्ञान अनिवार्य है। अब बात करते हैं एज लिमिट की दोस्तों, तो यहाँ पर 22 इयर्स से लेकर के 35 इयर्स एज तक के जो कैंडिडेट हैं अप्लाई कर पाएंगे। और जो एज काउंट होगी फर्स्ट जनवरी 2023 से काउंट होगी। और जो एज रिलैक्सेशन है तो यहाँ स्टेट गवर्नमेंट के जो रूल्स हैं एज रिलैक्सेशन के, उन, उसके अनुसार आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा।
अब बात करते हैं पे स्केल की दोस्तों, तो जो पे स्केल है इसका बहुत ही अच्छा है, 77,840 से लेकर के 1,36,520 का है पे स्केल, जो कि बहुत ही अच्छा पे स्केल माना जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर जो है एप्लीकेशन फ़ीस की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है एप्लीकेशन फ़ीस का। तो दोस्तों यदि आप जनरल कैटेगरी में आते हैं या ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हैं तो यहाँ पर आपके लिए one hundred seventy two rupees thirty पैसे जो है फ़ीस पे करनी होगी ऑनलाइन। और जो एस सी एस टी हैं और जो हैंडीकैप्स हैं, तो जो S C S T Uttarakhand के रहने वाले, मीन्स अदर स्टेट के आप एस सी एस टी तो वहाँ पर जनरल में काउंट होंगे। तो जो S C S T Uttarakhand के उनके लिए एट्टी टू रुपीज़ थर्टी पैसा है और जो हैंडीकैप्स हैं उत्तराखंड के उनके लिए ट्वेंटी टू रुपीज़ थर्टी पैसा है। अब दोस्तों बात करें अगर एग्जामिनेशन सेंटर की, तो जो एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं वो सभी उत्तराखंड में ही बनाए गए हैं। इसमें मीन्स आपको एग्ज़ाम देने उत्तराखंड ही जाना पड़ेगा। आप अदर स्टेट के हैं तो यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा कोई कन्फ्यूज़न नहीं है कि केवल उत्तराखंड के लोग ही अप्लाई करेंगे, सभी स्टेट के लोग अप्लाई कर सकते हैं यदि आपके पास एलिजिबिलिटी है। और दोस्तों बात करें अगर सिलेबस की, तो जो इसका सिलेबस है वो इसी नोटिफिकेशन में दिया गया है। इस नोटिफिकेशन के माध्यम से आप उस सिलेबस को जो है प्रॉपर देख लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।